नमश्कार दोस्तों मारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और बेल आइकों दबाईए आज हम आपको लेके चलते हैं वापस से शिमला शिमला के वह बागान जहां पर एपल वगरा सब्जियां बहुत अच्छे तरीके से फल्टी फूर्टी है आज हम आपको गौबी की खेती दिखाते हैं गौबी फ्लावर आप देखिए कितने ताजार कितने लंबे पत्तों के साथ में एक गुंगट को ओड़े हुए गौबी आप देखिए ये पहाड़ी के शिमला से बहुत उपर एक पहाड़ी पर खेती होती है वहाँ का है ये देखिए आप खोपसूरत नजारा हमारी धर्ती का स्वर्ग माना जाता है निमाचों वहीं के आसपास के गौओं में ये खेती होती है ये सुन्दर सुन्दर से दिखने वारे पौद है आप देख सकते हैं आपने हर जगह की सबजियां देखी होंगी लेकिन इतनी ताजा और सुन्दर और लाजवाब सबजी आपने नहीं देखे होगी ये पहाड़ीयों के दुर्णब प्रास्तों से होते हुए उपर खेती में जाना परता है और यहाँ पर सीड़ी नुमा ख इस तरीके से इनको पैट किया जाता है पत्तों में गोबी को ढखा जाता है और फिर इनको अच्छे से रखने के बाद में एक बोरे के अंदर बंद किया जाता है यह देखे आप यह इन रास्तों से होते हुए और खेतों में जाना परता है यह इस तरीके से हवा पास होती रहे है इनको भी के फ्लावर को मतलब पैट करके मार्केट में ले जाया जाता है यह शिंबला के बागन की को भी है तो ला जवाब तो होनी है हमारे चैनल को देखने के लिए आप लगाए